Hello students, welcome to free online classes by CKS Academy. आज इस वीडियो में हम Me and The Ecology Bit, जो कि Class-10th का एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट चैप्टर है, इसका स्टडी करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का स्टडी। सबसे पहले जानते हैं टॉपिक के विषय में, जो Me and The Ecology Bit है। मी मतलब मैं, यहाँ पे मी ऑब्जेक्टिव केस है आई का, और The Ecology Bit मतलब पर्यावरण तंत्र या पारिस्थितिकी तंत्र आप कह सकते हैं। तो मैं और पारिस्थितिकी तंत्र या हम और पारिस्थितिकी तंत्र, इस शीर्षक का अर्थ हुआ। इसको John Lexau ने लिखा है और अब चलते हैं इसके टेक्स्ट के ऊपर। John Lexau's present lesson Me and The Ecology Bit brings out how the issues of preserving environment and saving ecology is everybody's concern and difficult to solve. John Lexau का ये जो लेसन है, प्रेजेंट लेसन जो अभी हम लोग पढ़ रहे हैं, Me and The Ecology Bit, वो पर्यावरण संरक्षण और पारिस्थितिकी संरक्षण के महत्वपूर्ण मुद्दे पर है, जो हर व्यक्ति के लिए एक चिंता का विषय है और बहुत मुश्किल जिसे सॉल्व करना है। मतलब कहने का अर्थ है कि पारिस्थितिकी और पर्यावरण से संबंधित जो मुद्दे हैं, इसके लिए हर व्यक्ति चिंतित हैं, लेकिन इसका समाधान क्या हो, ये समाधान बहुत ही मुश्किल प्रतीत होता है। इसी के ऊपर ये कहानी है। Preaching about ecology is easy but it is difficult to abide by the rules of ecology preservation. Preaching, preach मतलब होता है उपदेश देना। तो इकोलॉजी यानी पारिस्थितिकी तंत्र के विषय में किसी को उपदेश देना ये बहुत ही आसान है, और but it is difficult to abide by the rules of ecology preservation, लेकिन पारिस्थितिकी तंत्र के संरक्षण के लिए जो नियम है उसका अक्षरशः पालन करना बड़ा मुश्किल होता है। यहाँ पे दो वर्ड इन्वायरमेंट और जो इकोलॉजी आया है, ये दोनों को अब थोड़ा सा समझ लेते हैं। इन्वायरमेंट होता है पर्यावरण। पर्यावरण मीन्स कि हमारे आसपास का जो वातावरण है वो इन्वायरमेंट में आता है, जिसमें पेड़ पौधा और सारा चीज़ आ जाता है।
इकोलॉजी जो है वो उस पारिस्थितिकी तंत्र को कहते हैं जिसमें उसका ग्रोथ से लेके पूरा है। मतलब यदि हम कोई चीज़ को नहीं अगर जलाते हैं, मान लीजिए कि प्लास्टिक को नहीं जलाते हैं, तो हम एनवायरनमेंट को सुरक्षित करते हैं। लेकिन पारिस्थितिकी तंत्र को सुरक्षित करने के लिए हमको पेड़ लगाना होगा। अगर हम पेड़ लगाएंगे तो पारिस्थितिकी तंत्र को सुरक्षित करेंगे और पेड़ को काटने से बचाएंगे तो हम इन्वायरमेंट को सुरक्षित रखेंगे, पारिस्थितिकी तंत्र को भी सुरक्षित रखेंगे। लेकिन यदि हम प्लास्टिक नहीं जलाते हैं तो हम इन्वायरमेंट को अच्छा रखते हैं, शुद्ध रखने का कोशिश करते हैं। तो इकोलॉजी जो है वो पूरे ग्रोथ को, एक साइकिल को दिखाता है, जबकि इन्वायरमेंट हमारे आसपास के वातावरण को बताता है। तो यहाँ इस चैप्टर में नीचे कुछ स्लोगन्स दिए गए हैं, save earth, save tree, save water. ये पारिस्थितिकी तंत्र और पर्यावरण दोनों के लिए बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि हम जानते हैं पृथ्वी हो, पेड़ हो और जल हो, तीनों ही हमारे लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। Sure, sure it is hard to get people to work for ecology. ये लेखक का मानना है कि इकोलॉजी के लिए काम करवाना लोगों से यह बहुत ही मुश्किल कार्य है। Everybody is in favour of it but nobody wants to do anything about it. हर कोई इसके पक्ष में होता है लेकिन कोई भी व्यक्ति इसके लिए कुछ करना नहीं चाहता है। At least I am doing something, going around telling people what they should do. कम से कम मैं, अर्थात लेखक मतलब John Lexau कह रहे हैं कि कम से कम मैं इतना कर रहा हूँ कि आस पड़ोस में जा रहा हूँ और लोगों को बता रहा हूँ कि उन्हें क्या करना चाहिए पारिस्थितिकी तंत्र या फिर पर्यावरण संरक्षण के लिए। But all I get is a lot of back talk. लेकिन इसके बदले उन्हें क्या मिलता है तो पीठ पीछे कुछ बातें, मतलब इनके वहाँ से हटने के बाद उनके पीठ पीछे कुछ बातें होती है कि बड़ा उपदेशक बनता है, इस तरह की बातें अक्सर चलती रहती है। यदि आप किसी को बताएं कि ऐसा करना चाहिए, ऐसा नहीं करना चाहिए, तो आपके हटने के बाद लोग आपके विषय में ऐसा बात करेंगे कि बहुत बड़ा उपदेशक बनता है, लगता है ज़्यादा पढ़ लिया, ये वो, इस तरह की बातें अक्सर चलते रहती है, जिसे हम बैक टॉक कह सकते हैं। मतलब आपके मुंह पे तो लोग मान लेंगे कि हाँ हाँ ये बात सही है, ठीक है, लेकिन पीठ पीछे उस तरह की बातें करेंगे कि ये खुद का नहीं करता है, खुद करो, इस तरह की बातें। खैर, I have this paper route. तो अब इनके पास दूसरा विकल्प इनको क्या मिला, एक पेपर रूट। जो अभी हम लोगों ने देखा है कुछ स्लोगन, तो वो पेपर रूट था, यानी कि पेपर के माध्यम से लोगों के अंदर जागरूकता फैलाने का एक, अ, मीडियम मिला उन्हें कि हम कुछ, अ, पेपर या फिर कागज़ों पर लिखकर और पोस्टर्स बनाकर इसके माध्यम से भी हम अक्सर लोगों को जागृत कर सकते हैं इसके लिए। My father had one when he was a kid, so I had he had made me one last year. ये एक डिस्प्ले बोर्ड या एक, उम, पेपर बोर्ड की बात कर रहे हैं जो कि इस एक इसके पिताजी के पास बचपन में था, जिसको अक्सर हम लोग रैली वगैरह में लेके जाया करते हैं। तो उसी तरह का एक इनके पास भी लास्ट ईयर इन्होंने बना रखा था। Between it and my homework I hardly have time for playing ball and stuffs. Some days I get in only a few innings. इसके मतलब ये जो डिस्प्ले बोर्ड बनाया था, ये जो ये पेपर का जो कटिंग बनाते हैं लोग जो रैली वगैरह में यूज करने के लिए, तो वो उसके उस काम के और इसके होमवर्क के, इस दोनों के बीच इनके पास I have hard I hardly have time, मतलब टाइम इनके पास होता ही नहीं था इसके अलावा, ताकि वो बॉल और दूसरे चीज़ खेल सके। Some days I get in only a few innings, कभी कभी ये कुछ इनिंग खेल लिया करते थे। यहाँ पे हार्डली शब्द का जो प्रयोग हुआ है वास्तव में ये अफर्मेटिव सेंटेंस है, लेकिन हार्डली जो है और रेयरली ये हमेशा निगेटिव सेंस देता है, मतलब नहीं का मीनिंग देगा। बट नेक्स्ट आगे चलते हैं। But anyhow on Saturdays when I collect I put in a good work for ecology. लेकिन ऐसे भी किसी तरीके से सैटरडे को, on Saturday when I collect, जब ये कलेक्शन के लिए जाते हैं, I put in a good work for ecology, तो उस दिन वो पारिस्थितिकी के लिए अच्छा काम करते हैं। लाइक लास्ट सैटरडे मॉर्निंग, जैसा कि पिछले सैटरडे मॉर्निंग था। It was a good collecting day, ये अच्छे संग्रह का दिन था, मतलब कलेक्शन उनका अच्छा हुआ था। I had just turned, it had just turned spring and a lot of people were outside. ये हाल ही में स्प्रिंग आया था, यानी कि जस्ट कुछ ही समय हुआ था स्प्रिंग सीजन के आए हुए, इसीलिए अधिकांश लोग या बहुत सारे लोग आउटसाइड थे, यानी घर के बाहर थे, मौसम का मज़ा ले रहे थे। I went to Mister Williams house, और मैं अर्थात ये John Lexau जो है विलियम्स हाउस यानी मिस्टर विलियम के घर जाते हैं। As usual he try to pretend he is not not home. तो एक सामान्य तौर पर उनकी एक आदत थी कि वो हमेशा ये दिखाने का कोशिश करते थे कि वो घर पे नहीं है। तो वैसे ही उस दिन भी हुआ कि उन्होंने कोशिश किया ये जताने का कि वो घर पे नहीं है। But I see him burning leaves in the backyard. लेकिन लेखक ने उन्हें बैकयार्ड यानी घर के पिछवाड़े, जिसे हम लोग सामान्य भाषा में बाड़ी कहते हैं, उसमें उसे कुछ पत्तियां जलाते हुए देख लिया था। सो ही इज स्टक, इसीलिए वो पकड़ा गए। ही पेज मी, तब उन्होंने उसको चुकाया, जो भी रुपया देना था वो उसे दिया, अर्थात लेखक को दे दिया। एंड I tell him, और फिर लेखक उससे कहते हैं, you should not burn those leaves, आपको ये पत्तियां नहीं जलाना चाहिए। It's bad for air, bad ecology, यह हवा के लिए भी बुरा है और पारिस्थितिकी तंत्र के लिए भी बुरा है। You should make a compost pile like we do, आपको खाद का एक ढेर बना लेना चाहिए जैसा कि हम लोग करते हैं या जैसा कि हम करते हैं, अर्थात लेखक करते हैं, ऐसा उसे बताते हैं। Put in the leaves, garbage and stuff, good for the garden. तो वो क-, बता रहे हैं कि कैसे बनाया जाएगा खाद। तो एक गड्ढे में हम लीव्स को, गार्बेज को, जो भी कचरा है और जो भी स्टफ और जो भी चीज़ें हैं वो सबको डाल देंगे और इस तरह से वो खाद बन जाएगा। गुड फॉर द गार्डन, जो कि गार्डन के लिए यानी बगीचे के लिए, बागवानी के लिए बहुत अच्छा खाद यानी फर्टिलाइज़र होता है, जिसे कंपोस्ट कहते हैं। ही डज नॉट एग्री और hang his head in shame, वो एग्री नहीं हुए और वो अपना सर कुछ शर्मिंदगी में झुलाने लगे यानी हिलाने लगे। He says that compost pile is your job at home, Jim, isn't it? बोला कि ये कंपोस्ट पाइल जो बनाना है तो वो तुम्हारा काम है घर पर, है कि नहीं। यहाँ इजंट इट जो है ये क्वेश्चन टैग के लिए प्रयोग किया गया है और जिम जो है यहाँ पे एड्रेस किया गया है जिम को, अर्थात जिम उस लड़के का नाम के रूप में पुकारा गया है कि, कि ये कंपोस्ट जो खाद जो बनाना है, कह रहा है कि वो तुम्हारा काम उस अपने घर पर है, है कि नहीं, ऐसा वो कह देते हैं। यस आई से प्राउडली। फिर लेखक बहुत ही प्राउडली यानी गौरवान्वित होकर कहते हैं हाँ। Which would shock the idea I hate working with compost which I do. लेकिन एक उसी समय उसको ये जो आइडिया जो था ये उसके उसको झकझोर के रख देता है।
Idea, I hate working with compost, क्योंकि इस लेखक को भी कंपोस्ट के साथ काम करना पसंद नहीं था। मतलब क्योंकि वो चूँकि सड़ा गला चीज़ से बनता है तो कुछ थोड़ी दुर्गंध होती है, कुछ कीड़े मकोड़े उसमें होते हैं, तो इसे भी वो चीज़ पसंद नहीं था, विच आई डू, लेकिन वो फिर भी करते थे। Mister Williams says, well don't you take a little more trouble with it, put enough dirt on the top of each layer. फिर मिस्टर विलियम्स क्या कहते हैं कि well don't you take a little more trouble, क्या इससे तुमको कुछ ज़्यादा समस्या नहीं होती है? With it, put enough dirt on the top of each layer, her layer के ऊपर अच्छी खासी गंदगी डाल देते हो। Then we wouldn't have the have this noise pollution, तो क्या इससे नोज पॉल्यूशन, नाक का प्रदूषण नहीं होगा? आगे इस कहानी में हम इसको क्लेरिफाई किए हैं लेखक कि नोज पॉल्यूशन का मतलब क्या है। हाँ, I say you mean noise pollution. फिर कहते हैं लेखक पूछते हैं, हाँ आपके कहने का मतलब क्या नॉइज पॉल्यूशन से है? नो। तो फिर मिस्टर विलियम्स जो बोल रहे हैं वो कहते हैं नो, ही सेज, वो कहते हैं I mean your compost smell up the whole street. कहना चाहते हैं कि तुम्हारा जो कंपोस्ट होगा वो पूरे रोड तक दुर्गंध फैला देगा, इसे वो नोज पॉल्यूशन के रूप में बोले हैं। तो इस ये कहने का उनका अर्थ था। तो आज हम लोग यहाँ पे कुछ ट्रू फॉल्स है तो इसको कर लेते हैं, उसके बाद नेक्स्ट वीडियो में हम इसके रेस्ट पार्ट को पढ़ेंगे। तो चलिए फर्स्ट देखते हैं, people easily get convinced by Jim. क्या जिम अर्थात लेखक से लोग आसानी से कन्विंस्ड हो जाते थे पर्यावरण इकोलॉजी के विषय में? तो ये फॉल्स है, क्योंकि उससे आसानी से कन्विंस्ड नहीं होते थे, तो ये फॉल्स हो गया। He uses paper route to convince the people. क्या उन्होंने पेपर रूट का प्रयोग किया, पेपर माध्यम का प्रयोग किया, यानी कागज़ों के प्रयोग से लोगों को कन्विंस करने की कोशिश की? हाँ, ये सही है, इसलिए ये ट्रू हो जाएगा। नेक्स्ट है he gives suggestion on ecology free of cost. वो फ्री ऑफ कॉस्ट इकोलॉजी यानी पारिस्थितिकी के लिए सजेशन दिया करते थे। ये बात भी सही है कि लोगों को वो बताते रहते थे और कहते हैं कि एटलीस्ट हम इतना तो कर रहे हैं, तो ये भी ये भी ट्रू हो जाएगा। नंबर फोर है Mister Williams was at his house. Mister Williams जो थे अपने घर पे थे, क्या ये सही है? हाँ, ये भी सही है, मिस्टर विलियम्स अपने घर पे थे।
जबकि वह प्रिटेंड कर रहे थे कि वह अपने घर पे नहीं है। ये भी इसका सही है। People listened to Jim gladly for he was an equally eco friendly boy. लोग उसे बहुत ही खुशीपूर्वक सुनते थे क्योंकि वह एक इको फ्रेंडली लड़का था, यानी कि पर्यावरण का मित्र लड़का था। तो क्या ऐसी बात थी? तो ऐसी बात बिल्कुल नहीं थी। लोग उसे बिल्कुल फ्रेंडली नहीं मानते थे और उसको खुशीपूर्वक नहीं सुनते थे, तो इसलिए ये फॉल्स हो जाएगा। तो इस तरह से आज का वीडियो हम यहीं पे समाप्त करते हैं। उम्मीद है आपको ये बहुत पसंद आया होगा। अगर ये आपको पसंद आया तो आप अपने मित्रों दोस्तों तक इसे अवश्य पहुंचाएं। इसके लिए आप लाइक शेयर करें और यदि कुछ समझ में दिक्कतें आ रही हो तो आप कमेंट अवश्य करें। आने वाले वीडियोज़ में मैं उन सभी चीज़ों की चर्चा अवश्य करूंगा। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद, जय हिंद।